आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में देखिए क्या बोला है कि हमें the total revenue of a sale of x units of a product is given by R x is equals to forty x minus x square by two. Then बोला है कि then find the marginal revenue when x is equals to six and interpret it. ठीक है, तो देखिए हमें क्या दिया है, देखिए सेल्स का जो है रेवेन्यू का विद रिस्पेक्ट टू एक्स यानी सेल ऑफ एक्स यूनिट्स के हिसाब से देखिए रेवेन्यू दिया है, एक इक्वेशन दिया है forty x minus x square by two. ठीक है, अब देखिए हमें क्या करना है कि मार्जिनल रेवेन्यू निकालना है at x is equals to six. तो देखिए मार्जिनल रेवेन्यू अगर हम एम आर बोले तो देखिए इसको, इसको कैसे निकालेंगे हम, आर डैश एक्स से निकालेंगे at x is equals to six. ठीक है, तो सबसे पहले मार्जिनल रेवेन्यू निकाल लेते हैं, फिर उसको इंटरप्रेट करेंगे कि उसका मीनिंग क्या होता है। तो देखिए ये हो जाएगा आर डैश एक्स अगर मैं निकालूँ तो देखिए आ जाएगा फोर्टी एक्स का डेरिवेटिव देखिए क्या हो जाएगा वन, तो forty into one minus x square का डेरिवेटिव टू एक्स, और देखिए वन बाई टू कॉन्स्टेंट था तो ये इस तरह से आ जाएगा, तो देखिए आ जाएगा फोर्टी माइनस एक्स, ये आ गया मेरे पास मार्जिनल रेवेन्यू। ठीक है, तो देखिए marginal revenue at x is equals to six calculate करें तो ये आ जाएगा forty minus six which is thirty four. ठीक है, अब देखिए मार्जिनल रेवेन्यू आ गया। अब हमें बोला कि इंटरप्रेट करना है इसकी वैल्यू, तो देखिए हमें, हमें पता है कि मार्जिनल रेवेन्यू ये क्या होता है, इकोनॉमिकल टर्म्स में देखें तो देखो इकोनॉमिक्स के टर्म्स, इकोनॉमिक्स वाले चीज़ों में हम कैलकुलेट करते हैं मार्जिनल रेवेन्यू। और देखिए मार्जिनल रेवेन्यू क्या होता है, देखिए अगर हम जैसे यहाँ पे x is equals to six बोला है तो यानी सिक्स यूनिट्स की जगह हम सेवन यूनिट्स चेंज करें, सेल करेंगे। At x is equals to six का मतलब है कि सिक्स यूनिट की जगह हम अगर सेवन यूनिट्स सेल करेंगे तो हमें देखिए थर्टी फोर का एक्स्ट्रा प्रॉफिट आएगा। ठीक है, ये, ये होता है मार्जिनल रेवेन्यू का फिजिकल मीनिंग। ठीक है, तो देखिए कैलकुलेट करने के लिए तो सिंपल सा होता है, हमें आर डैश एक्स निकालना होगा, जो भी रेवेन्यू होगा जिसके भी टर्म्स में दिया होगा उसका डेरिवेटिव निकालना होगा। और देखिए उसकी मीनिंग क्या होती है कि अगर x is equals to six के बदले हम अगर चेंज करते हैं यानी x is equals to seven products बेचते हैं, यानी सिक्स के सिक्स के बदले सेवन यूनिट्स का सेल होता है तो हमें थर्टी फोर का इंक्रीमेंट मिलेगा। ये हमें बताता है मार्जिनल रेवेन्यू।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।